अब घर बैठे कीजिए Geography ऑप्शनल आईएएस की पूरी तैयारी, जुड़िए हमारे ऑनलाइन बैच से। इसमें मिलेंगे आपको 500 प्लस लेक्चर्स, समय समय पर टेस्ट सीरीज तथा 24 घंटे की कॉल सपोर्ट। एडमिशन के लिए दिए गए नंबर पर कॉल या मिस्ड कॉल करें। नमस्कार, सिविल स्ट्रीम रेडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट आदित्य और आज हम बात करने वाले हैं हेलो के बारे में। यह हेलो क्या होता है, यह कैसे बनता है, क्यों बनता है और चक्रवात से इसका क्या संबंध होता है तथा वर्तमान में बंगाल की खाड़ी में बन रहे यास चक्रवात से इसका क्या संबंध है, से संबंधित संपूर्ण विश्लेषण हम आज के इस पॉडकास्ट के माध्यम से करने वाले हैं। हम हमारे प्रत्येक पॉडकास्ट में अपने विषय से संबंधित एक प्रश्न देते हैं, आप उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आइए इस पॉडकास्ट को शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये हेलो क्या है। सामान्यतया जब चंद्रमा या सूर्य के चारों ओर एक वृहद गोलाकार रिंग का निर्माण हो जाता है, जिसके केंद्र में सूर्य या चंद्रमा की स्थिति होती है, तब इस आकृति को हेलो या आभामंडल कहा जाता है। यद्यपि ये आकृति सूर्य चंद्रमा के चारों ओर बनती है, परंतु चंद्रमा के चारों ओर हेलो निर्माण एक सामान्य घटना है। सूर्य के साथ ये स्थिति कम निर्मित होती है। जब चंद्रमा या सूर्य से इसकी त्रिज्या 22 डिग्री पर होती है, तब इसे ये 22 डिग्री हेलो की संज्ञा दी जाती है। हेलो या आभामंडल बहुत अधिक समय तक स्थिर नहीं रहते, बल्कि लगभग 7 मिनट से लेकर 40 मिनट तक ही ये स्थिति बनी रहती है। जैसे जैसे बादलों की स्थिति में परिवर्तन होता है, इसका स्वरूप विकसित हो जाता है और ये समाप्त हो जाता है। आइए अब हम हेलो के निर्माण प्रक्रिया को समझते हैं। हेलो के निर्माण के लिए प्रधान रूप से दो कारक उत्तरदायी है। आकाश में पक्षाभ स्तरीय बादलों की उपस्थिति, सूर्य या चंद्रमा के प्रकाश की उपस्थिति। हेलो के निर्माण की प्रक्रिया मूलतः प्रकाश के अपवर्तन, परावर्तन और विक्षेपण या प्रसार से जुड़ी है। जब सूर्य अथवा चंद्रमा का प्रकाश पक्षाभ स्तरीय बादलों के हित के सूक्ष्म क्रिस्टलों से टकराता है, तब प्रकाश का अपवर्तन, परावर्तन और विक्षेपित और परावर्तित होकर हेलो या आभामंडल का निर्माण करती है। चूंकि इसके निर्माण के पक्षाभ स्तरीय मेघों की उपस्थिति अनिवार्य है, अतः बादलों के परिवर्तनशील स्वरूप के कारण थोड़े समय बाद ये स्थिति समाप्त हो जाती है। आइए अब हम जानें कि हेलो क्यों बनता है। उष्ण या उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में जब चक्रवातों का निर्माण और विकास होता है, विशेषकर जब उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में चक्रवातों की उत्पत्ति होती है, तब चक्रवातों के विकास की प्रक्रिया में पक्षाभ या पक्षाभ स्तरीय बादलों का निर्माण होता है।
पक्षाभ स्तरीय मेघों की स्थिति चक्रवात के परिधीय क्षेत्र पर होती है। अतः चक्रवातों के वृहद चक्रवात के रूप में रूपांतरण से या शैलीय क्षेत्रों की ओर गतिशील होने से आकाश में सबसे पहले पक्षाभ एवं पक्षाभ स्तरीय मेघ दिखने लगते हैं और यदि चंद्रमा या सूर्य प्रकाश की उपस्थिति हो तब बादलों के साथ प्रकाश की प्रतिक्रिया से आभामंडल या हैलो का निर्माण होता है। आइए अब जानते हैं कि आकाश में हैलो या आभामंडल का निर्माण क्या मौसम में परिवर्तन संबंधी कोई सूचना देता है। चूँकि आभामंडल का निर्माण पक्षाभ स्तरीय मेघों की उपस्थिति में ही होता है, जो सामान्यतया उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण और विकास प्रक्रिया से संबंधित है। अतः जब भी हैलो का निर्माण होता है, यह अगले कुछ घंटों में खराब मौसम या चक्रवात के आगमन की सूचना देता है। शीतकाल में कमी अन्य कारणों से पक्षाभ स्तरीय मेघों का निर्माण होता है, तब भी निकट भविष्य में मौसम खराब होने का पूर्वानुमान होता है। आइए अब समझते हैं कि क्या यह चक्रवाती के विकास प्रक्रिया से भी आभामंडल के निर्माण का संबंध है। वर्तमान समय में बंगाल की खाड़ी में काम दबाव के क्षेत्र का निर्माण होने से यास चक्रवात की उत्पत्ति हुई है। यास चक्रवात निरंतर विकसित हो रहा है, जिससे पक्षाभ स्तरीय मेघों का निर्माण और विस्तार भारत के संपूर्ण पूर्वी, मध्य पूर्वी क्षेत्रों तक हो गया है। आज दिनांक 25 मई 2021 को वैशाख माह के शुक्ला पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। इस कारण कल अर्थात त्रयोदशी तिथि से ही चंद्रमा अपने पूर्ण प्रकाश से ही ज्योतिर्मान है, जिस कारण चक्रवात के परिधीय क्षेत्रों में चंद्र प्रकाश के पक्षाभ स्तरीय मेघों के साथ प्रतिक्रिया से देश के विभिन्न भागों में आभामंडल का निर्माण हो रहा है। आज का प्रश्न, हैलो या आभामंडल कितने समय तक स्थिर रह सकते हैं? ऑप्शन ए सात मिनट से चालीस मिनट, ऑप्शन बी छह मिनट से छियालीस मिनट, ऑप्शन सी आठ मिनट से पचास मिनट, ऑप्शन डी नौ मिनट से चालीस मिनट। प्रश्न दो, किन बादलों की उपस्थिति में हैलो या आभामंडल का निर्माण होता है? ऑप्शन ए पक्षाभ, ऑप्शन बी कपासी, ऑप्शन सी कपासवर्षी, ऑप्शन डी पक्षाभ स्तरी। आप विकल्प बी सी डी में से कोई एक विकल्प का चयन कर अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसी के साथ आज का हमारा पॉडकास्ट समाप्त हुआ। अब अगले पॉडकास्ट में हम एक नए टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। इसी तरह के पॉडकास्ट हमेशा पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।